स्वागत है VANDE BHARAT NEWS में। मैं भूपेंद्र सेन। आज हमारे बीच में ज्योतिषाचार्य पंडित शिव शंकर तिवारी जी मौजूद हैं, जिनसे हम जानकारी चाहेंगे कि गोवत्स द्वादशी का क्या महत्व है। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार भूपेंद्र जी।
पंडित जी, ये गोवत्स द्वादशी का क्या महत्व है?
भूपेंद्र सेन जी, आपका प्रश्न अति उत्तम है और मैं भगवान विष्णु को नमन करते हुए यह आध्यात्मिक संदेश देना चाहूँगा। सशंख चक्रम सकरीट कुंडलम सपीट वस्त्रम सरसीत भेक्षणम सहारवक्षस्थल कौस्तुभस्यं नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम। गोवत्स द्वादशी का क्या महत्व है, ये पर्व कब आता है? कार्तिक कृष्ण पक्ष की द्वादशी को गोवत्स द्वादशी कहते हैं और इस द्वादशी को वत्स बारस महापर्व भी कहा जाता है। यह महापर्व एकादशी के बाद आता है और इस महापर्व का पूजन गोधूली लग्न के समय में अति सेकर होता है। इस दिन महिलाएँ संतान के रूप में पुत्र प्राप्ति के लिए व्रत भी करती हैं, पूजन भी करती हैं। गोधूली लग्न का तात्पर्य है कि सूर्यास्त से 24 मिनट पहले और 24 मिनट बाद तक के समय को गोधूली लग्न कहा जाता है। सनातन धर्म की दृष्टि से अगर किसी प्राणी को, किसी व्यक्ति को कोई शुभ कार्य करना है और उसे शुभ समय या शुभ लग्न प्राप्त नहीं हो रहा, तो वह व्यक्ति गोधूली लग्न में अपना शुभ कार्य कर सकता है और यह शास्त्र सम्मत है कि गोधूली लग्न में किया हुआ शुभ कार्य स्वयं सिद्ध हो जाता है। मैं दर्शकों से कहना चाहूँगा कि जीवन में पहले तो मन बुद्धि चित्त से सात्विक होना चाहिए, और नित्य प्रातः से लेकर के शयन तक के जितने भी कार्य हैं प्रभु के चरणों में सौंप कर चलना चाहिए। प्रभु की पूर्ण कृपा प्राप्त होती है और कार्य अपने आप में सिद्ध हो जाता है। किसी भी प्रकार का शुभ, कोई शुभ कार्य हो, अगर कोई शुभ कार्य हम शुभ समय में, शुभ लग्न में, शुभ समय में करते हैं तो उसका परिणाम ही अच्छा और श्रेयकर हमें प्राप्त होता है। और दर्शकों, ये कलिकाल है, कलयुग में कर्म की प्रधानता है और शास्त्र सम्मत बात है कि आप क्या करते हैं ये विशेष मायने नहीं रखता, किंतु उस कार्य को करते समय आपके मन में भावना कैसी है ये विशेष मायने रखती है। तो किसी भी प्रकार के कार्य को सिद्ध करते समय प्रभु के चरणों में मन बुद्धि चित्त को सौंप करके और अपने संसारिक जीवन के कार्यों को संपन्न करें तो प्रभु की पूर्ण कृपा प्राप्त होगी और कार्य भी सिद्ध होगा। इन्हीं शब्दों के साथ जय माता की।